अगर आप रिसर्च कर रहे हो इंसिट्यूट बेस्ट कौन सा रहेगा इंटियर डिजाइनिंग को सीखने के लिए तो सबसे पहले मैं चीज बता दूँ गूगल पर जैसे ही आप रिसर्च करते हो बेस्ट इंटियर डिजाइन कॉलेज और इंसिट्यूट वटावर इंटियर डिजाइनिंग तो जितने भी आपको ओप्शन दिखते हैं ना 90% उनमें से पेड होते हैं गूगल को पैसा दिया जाता है या जिसने आपका वह आर्टिकल लिखा है उस आर्टिकल में छपने के लिए आपके इंस्ट्यूट चो है वह पे करते हैं उनको वहां पे छ कौन सा है सीखने के लिए इंटियर डिजाइनिंग उसको लेके मैं आपको कुछ टिप्स देने वाला हूं पहली बात ऐसा कोई भी कोलेज इंस्टिटूट है ही नहीं इंटियर डिजाइनिंग में जैसे होता है ना आइटी इस होती है नोन मेडिकल फिल्ड में अगर आप करना चाहते तो आइटी बेस्ट कॉलेज है वैसे ही अगर आप मेडिकल फिल्ड में हो तो एमस जो है वह बेस्ट कॉलेज है ऐसा कोई भी कॉलेज है कि नहीं इंटियर डिजाइनिंग में जहां पर जाओगे और आपकी लाइफ एक तम सैट हो जाएगी आपको खुद को मे अब बात आती है कि कैसे आप ठूंडोगे एक अच्छा इंसिट्यूट तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है पहली बात पढ़ाने वाला कोन इंसिट्यूट में इंसिट्यूट का नाम मैटर नहीं करता क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन इंट्रस्ट होगा तो उसने इंटियर डिजाइनिंग में कुछ काम किया होगा तब वह आपको बैटर तरीके से समझा सकता है एक आपको मालो मैंने क्या किया एक इंसिट्यूट से पढ़ाई कर ली दो तीन साल चार साल एक डिग्री ले लिए इंटियर डिजाइनिंग में अब मैंने क्या किया मैंने प्रैक्टिकली उसको कभी कुछ करके नहीं देखा बस मैंने डिग्री ली थी और एक पास आउट स्टूडेंट होके मुझे एक जॉब मिल गई इंटियर डिजाइनिंग के किसी कॉलेज में पढ़ाने के लिए तो सोचो एक फाइनल एर के कॉलेज में वह कौन है क्या उसका सिरफ टीचिंग में experience इतने साल का या उसका practical जो वख हैं इंटीयर डिजाइनिंग का उसमें एकस्परेइन्उ है के नहीं अगर वह experience teacher मिल जाता है ना खुद इंटीयर डिजाइनिंग के जिसका experience है करा ऊब हुए उसने design तो वह आपके ल और तीसरा है क्राइट की नोलेज एक करके एक्स्प्लेइन करता हूं थियोरी होती है आपको यह बताया जाता है कि जो एक स्पेस है मालो मैं तो रेजिदेंशल एंटियर डिजाइनर हूं तो मैं उस प्रोस्पेक्टिव से आपको बताता हूं मालो एक बेडरूम में होता रहता है या फिर कबड़ खोलने लगते हो तो वह किसी टेबल पर टकरा आजाती है तो यह क्लियर एंसे होते हैं जो यह थोड़ा टेक्निकल हो जाएगा मैं जादा बताऊंगा तो लेकिन अगर आप यह थियोरी अच्छे से समझ पाते हो ना उसके बाद ही एक्छल मे और वहां पर आपने वोडन फ्लॉरिंग देदी देखने में बहुत अच्छी लग रही है लेकिन आपको यह तो पता होना चाहिए कि आप वोडन फ्लॉरिंग वो बातरूम में दे नहीं सकते क्योंकि वहां पर पानी का काम होता और वोड जो है बड़ी खराब हो जाएगी पानी से और ऐसी छोटी-छोटी बहुत सारी प्रैक्टिकल चीजे होती है जो ध्यान देनी पड़ती है तीसरी चीज होती है वह होती है कैड की फाइस कंप्यूटर में आपकी जो फाइल बनाई जाती है ड्रॉइंग बनाई चाती है एक तरीके से ताकि आपका जो भी आती रहें बैटके तो यहां पर आपका 這 होता है तो यह तेना चीज आपको पता चल जाएं अगर इंस्ट्यूट के वहाई तो वो इ개를 वेस्ट सबस्क्राइब और अब को पता कैसे चलेगा झेछ कोई फेल प्रीजह करता है कि उनसे आपको पूछना ओग वो exactly कित्ने होते हमां पर जितनी जादा साइड million सोंगे जाधी प्रेक्टिकल दिओर नौलेजँ बड़ेगी महां पदा चलेगा यह यह materials यूज़ करे होएं इस design में और क्यों करे हो यह भी पता चलेगा अगर आप site visits पे जाते हो तो दूसरा जो theory की knowledge है वो आपको बता सकते हैं जो already वहां के students है वो students से पूछोगे कि आपको कितनी clarify है concepts वो बता देंगे आपको ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है और जब तीसरा है CAD की knowledge तो क्या बोलू मैं ज्यादा तर इंसिट्यूट्स ना यह basics पढ़ा देते हैं CAD के इंसिट्यूट्स कम भड़ाते हैं इंटर्णशिप अगयरा में ज्याज़ा सीखते हो एक पौनस्टेप और देता जाता हूं मैं आपको कि अगर आप डिग्री करना चाहते हो तो आप किसी college से करो और अगर आप डिपलोमा या courses करना चाहते हो तो आपको करने चाहिए किसी इंसिट्यूट्या अकडमी से ऐसा क्यों पोल रहा हूं क्योंकि जो डिगरी है वो दे सकती हैं चिरफ ओन्यूर्स्टीज और यूनिवर्स्टीज से सीधा डारेक्ट कनेक्शन में होता है किसी इंसिट्यूट्यूट्सória पास आप जाओ गे वह आपको डिगरी लेके करें तो वह तो करवाते ही नहीं है को दिग्री करवाते से चार साल की अगर आपको डिप्लोमा करना है यह शॉर्ट कोस्षिस करने तो आपको इसिट्यूस में चाहिए इन फैक्ट आपको डिपेंड गरता है कि आपके पास time कितने कितना time में आप इंटियर डिजाइनिंग की स्टडी में देना चाहते हो उस बिसिस पे डिसाइड करो कि डिग्री करनी है या डिप्लोमा कोई मेजर फरक नहीं होता ना कि जिसके पास डिग्री है उसको ऐसा जॉब मिल जाएगा या डिप्लोमा वाले को नहीं मिलेगा ऐसा कुछ नह जो है तो आपको अच्छी है तब भी आपको मिल जाती है तीनों चीजों की ट्रेक्टिकल नोलेज थीरी की नोलेज और क्याट की नोलेज तीनों अच्छी है तो आपको असानी से जोब मिल जाती है So this was it. How can you choose a best college? So see you guys in next video. Till then, bye bye.